Hello student, Kalyani juniors में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं लखन दायमा, आपको कक्षा 8 की बसंत भाग 3 हिंदी पढ़ा रहा हूं। फ्रेंड, हम आप आपको पढ़ाएंगे कि जो क्या निराश हुआ जाए पाठ है, इसके प्रश्न उत्तर अब हम आपको बताते हैं। देखिए इसमें प्रश्न पहला, तो प्रश्न पहला है कि लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है? <clears throat> ठीक है, तो इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है कि लेखक ने स्वीकार किया है कि उन्हें भी लोगों ने, कई लोगों ने उन्हें धोखा दिया है, लेकिन वो निराश फिर भी नहीं है हमारे लेखक। तो आपके विचार से इसका कारण क्या हो सकता है कि लेखक निराश क्यों नहीं हुआ? तो उत्तर देखिए इसका कि लेखक को लोगों ने धोखा दिया है फिर भी वह निराश नहीं है, इसके लिए निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। तो पहला कारण देखिए कि लेखक केवल उन्हीं बातों का हिसाब नहीं रखता जिनमें उसने धोखा खाया है। ठीक है, तो यहाँ पर लेखक हमें ये बता रहे हैं कि भाई धोखा तो मुझे भी मिला है, लेकिन क्या मैं उन्हीं बातों को, उन्हीं जो धोखा मुझे मिला है क्या उसी के बारे में सोचता रहूं? अगर आपको भी धोखा मिला है आप उसी के बारे में सोचते रहेंगे तब ज़्यादा दुखी होंगे। अगर आपको किसी ने धोखा दिया है तो भूल जाओ, ठीक है, और पॉजिटिव थिंकिंग रखो, आप सकारात्मक सोच रखिए। इसके बाद फिर दूसरा देखिए कि लेखक को बहुत सी वे घटनाएं याद हैं जब लोगों ने अकारण ही उसकी मदद की है और निराश मन को सांत्वना भी दी है। तो लेखक ने कहा कि मुझे एक तरफ जहां धोखा मिला है तो कई लोगों ने मेरी अकारण भी सहायता की है, बिना कारण भी मेरी सहायता की है। आ रहा समझ में, ये लेखक कह रहे हैं, और उनके मन को सांत्वना भी दी गई है। इसके बाद फिर तीसरा है पॉइंट कि लेखक आशावादी विचार रखने वाला व्यक्ति है। तो हमारे जो लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये किस प्रकार के लेखक हैं? ये आशावादी है, मतलब आपकी आशाएं खत्म नहीं होनी चाहिए, आपकी उम्मीदें हमेशा बनी रहनी चाहिए। तो जो अपनी उम्मीदा उम्मीदें हमेशा बनाए रखता है, आशाएं हमेशा बनाए रखता है, ठीक है, उसे कहा जाता है आशावादी। तो हमारे लेखक भी कैसे हैं? आशावादी हैं। इसके बाद फिर अगला है कि लेखक के साथ कम ही विश्वासघात हुआ है। तो इसमें हमारे लेखक के साथ विश्वासघात कम हुआ है, इसलिए हमारे लेखक क्या है? आशावादी हैं। अगला है कि लेखक अन्य व्यक्ति के दोषों के साथ साथ उसकी अच्छाइयों को देखकर उन अच्छाइयों को भी उजागर करता है। आ रहा समझ में? तो लेखक अन्य व्यक्तियों के दोषों के साथ साथ, मतलब बहुत सारे ऐसे व्यक्ति थे जो गलत थे, जिनमें दोष पाए गए थे, उनसे भी हमारे लेखक का संपर्क हुआ था, लेकिन इसके साथ साथ अच्छाइयों को देखकर उन अच्छाइयों को भी उजागर हमारे लेखक ने किया है। ठीक है, अगर आपके साथ भी कोई अच्छा कार्य होता है, आपकी कोई सहायता करता है, तो आप उसे उजागर कीजिए, आप उसे धन्यवाद दीजिए। आ रहा समझ में? तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये पहले प्रश्न का उत्तर है। अब दूसरा प्रश्न देखिए कि लेखक ने अपने जीवन में या अपने जीवन की दो घटनाओं में रेलवे टिकट बाबू और बस कंडक्टर की अच्छाई और ईमानदारी की बात बताई है। आप भी अपने या अपने किसी परिचित के साथ हुई किसी घटना के बारे में बताइए जिसमें किसी ने बिना किसी स्वार्थ के भलाई, ईमानदारी और अच्छाई का कार्य किया हो। तो जिस प्रकार लेखक के साथ टिकट बाबू ने और इसके बाद जो बस कंडक्टर था, ठीक है, उसने ईमानदारी बताई थी इन दोनों ने लेखक के साथ में, ठीक है। तो जैसे हमने आपको बताया था पाठ में कि जो कंडक्टर था उसने बस ख़राब होने के कारण दूसरी बस लेकर आ गया और लेखक के बच्चों को दूध और पानी दिया, और जो रेलवे टिकट बाबू था तो उसको हमारे लेखक ने दस रुपये की जगह सौ रुपये दे दिए थे। तो वही टिकट बाबू ने फिर आकर विनम्रतापूर्वक हमारे लेखक को नब्बे रुपये वापस दिए थे, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ घटनाएं घटित हमारे जीवन में भी होती हैं, तो इसका वर्णन हम यहाँ पर अब करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कि बिना किसी स्वार्थ भलाई के लिए किया गया कार्य, यह घटना उस समय की है कि जब दिल्ली में प्राथमिक अध्यापकों की नियुक्ति कर्मचारी चयन आयोग द्वारा की जाती थी, ठीक है। तो इसमें यह बताया जा रहा है कि यह घटना कैसे कब की है, तो ये घटना दिल्ली की है और उस समय की है जब दिल्ली में प्राथमिक अध्यापकों की नियुक्ति कौन करता था, कर्मचारी चयन आयोग। तो एक आयोग होता है जो रिक्रूटमेंट करता है, भर्ती करता है, ठीक है। तो कर्मचारी चयन आयोग आयोग के द्वारा भर्ती की जाती थी और मेरे एक मित्र ने भी समय उस समय आवेदन पत्र भरकर भेज दिया था। तो लेखक कह रहे कि हमारे भी एक ऐसे मित्र थे जिन्होंने उस समय कर्मचारी चयन आयोग में फॉर्म भरकर भेज दिया था। इसके बाद परीक्षा की तिथि की सूचना पहले से ही ज्ञात थी। तो परीक्षा की जो तिथि थी, जो परीक्षा एग्जाम डेट थी, वो पहले से हमको पता भी थी। परीक्षा तिथि निकट आने पर जब उसे प्रवेश पत्र लिखित परीक्षा के हेतु न मिला तो वह अपने सभी प्रमाण पत्र और फोटो सहित दो दिन पूर्व दिल्ली आ गया था। आ रहा समझ में? अब यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, तो इसमें यह बताया जा रहा है कि जो परीक्षा तिथि थी, तो परीक्षा तिथि पास आने लगी, लेकिन जो प्रवेश पत्र था वो उन्हें प्राप्त नहीं हुआ। तो ऐसे स्थिति में जो लेखक के मित्र थे वो क्या करने लगे, तो उनके मित्र अपने सभी प्रमाण पत्र और फोटो सहित लेकर कहाँ पहुँच गए, दिल्ली पहुँच जाते हैं। इसके बाद कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय जाने पर उसे पता चला कि उसका आवेदन पत्र इस कार्यालय को नहीं मिला है। जब वो वह जब वह मित्र पहुँचता है कहाँ पर, कर्मचारी चयन आयोग में अपने सारे प्रमाण पत्र और फोटो लेकर, तो उसे बताया गया कि आपका तो यहाँ पर जो आवेदन पत्र है आया ही नहीं। अजीब बात हो गई, ठीक है। तो ये आवेदन पत्र उन्हें नहीं मिला, ये उन्होंने बताया ऐसा। अब इसके बाद में 700 किलोमीटर दूर से आया मेरा मित्र बहुत निराश हुआ। अब जो 700 किलोमीटर दूर से आया था दिल्ली, और जब उसने वहाँ पर ये पाया कि मेरे आवेदन पत्र तो यहाँ तक पहुँचे नहीं, तो वह मित्र बहुत ही निराश हुआ।
फिर वह हिम्मत नहीं हारा, फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी, है ना। उसने अन्य क्लर्कों से इस विषय में जानना चाहा तो कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया। और जब इस मित्र ने कई क्लर्क से जानकारी ली लेकिन उसे कोई भी संतोषजनक उत्तर प्राप्त नहीं हुआ। ठीक है, इसके बाद हाँ, एक क्लर्क ने उसे कोने में बने कमरे की ओर जाने को कह दिया था। अब जब सारे क्लर्क से उस मित्र ने पूछा लेकिन उनसे कोई संतोषजनक उत्तर नहीं मिला, तो एक क्लर्क ऐसा भी था जिसने उसे क्या कहा कि अब एक काम करो, उस कोने में कमरे की ओर चले जाओ। तो वह मित्र चला जाता है और वह कमरा क्षेत्रीय निदेशक का था। और वह कमरा किसका था? तो वह कमरा जो क्षेत्रीय निदेशक होता है, उस डायरेक्टर जो एरिया डायरेक्टर होता है उसके पास वह चला जाता है। ठीक है, इसके बाद फिर शिष्टाचार पूर्वक जब मेरे मित्र ने अपनी व्यथा क्षेत्रीय निदेशक महोदय को बताई तो उसने पूछा, क्या पूछा? तो जो मित्र था वो सारी समस्या अब किसको बता रहे हैं जाकर, तो ये जो क्षेत्रीय निदेशक है उसको सारी समस्याएँ जाकर बता रहे हैं। ठीक है, तो उससे निदेशक ने पूछा, निदेशक महोदय ने पूछा कि क्या प्रमाण है तुम्हारे पास कि फॉर्म भरने का। तो जो क्षेत्रीय महोदय थे या क्षेत्रीय निदेशक महोदय थे उन्होंने पूछा कि भैया आपके पास क्या प्रमाण है कि आपने फॉर्म भरा था। वो सही बात भी है, अगर आपने आवेदन भरा है, आवेदन फॉर्म भरा है या आवेदन पत्र भरा है तो कुछ तो प्रमाण होंगे आपके पास, कुछ तो सबूत होंगे। ये उस क्षेत्रीय निदेशक ने मित्र से पूछा। तो साधारण डाक से तथा भर्ती शुल्क लगे फॉर्म को भेजने का उसके पास कोई प्रमाण नहीं था। अब जो मित्र था उसके पास कोई भी प्रमाण ऐसा नहीं था जिससे वो साबित कर सके कि मैंने आवेदन पत्र भरा था। न तो उनके पास डाक से भेजने का कोई प्रमाण पत्र, न कोई सबूत था, और इसके बाद में न ही फॉर्म भर रहे थे उन्होंने, उस समय भी उसके पास उसकी कोई पावती नहीं थी। अब इसके बाद फिर भी उसने कहा कि मेरे पास 700 किलोमीटर दूर से आने का टिकट ही एकमात्र मेरा प्रमाण है। और जो मित्र था उसने कहा कि मेरे पास साहब ऐसा कोई प्रमाण नहीं है, मेरे पास बस एक ही प्रमाण है कि मैं 700 किलोमीटर दूर से आया हूँ और उसका टिकट मेरे पास है। ठीक है, अब इसके बाद में फिर क्षेत्रीय निदेशक ने बात में सत्यता महसूस करते हुए उसे प्रार्थना पत्र लिखने को कहा। और जो क्षेत्रीय निदेशक है उसने सोचा कि ऐसा कोई व्यक्ति तो फालतू तो आ नहीं सकता 700 किलोमीटर दूर से, अगर 700 किलोमीटर दूर से आया है तो वास्तव में इसने फॉर्म भरा होगा। ठीक है, तो फिर <clears throat> उसने कहा क्षेत्रीय निदेशक ने आप एक काम करो कि आप एक आवेदन पत्र लिख दीजिए, ठीक है। अब उसने फिर क्या करा, एक आवेदन, एक प्रार्थना पत्र लिखा और उस पर हस्ताक्षर कर कमरा संख्या 312 में जाने को कहा। अब जो क्षेत्रीय निदेशक था उसने कहा कि अब एक काम करो, आप जो कमरा नंबर 312 है उसमें चले जाइए। फिर उसके बाद में जहां उससे उसी समय आवेदन पत्र भरवाकर उसी भवन के तीसरे तल पर परीक्षा तिथि के समय अनुसार परीक्षा देने के लिए कहा गया था, ठीक है। अब उस 312 नंबर कमरे में उसको भेजा गया और उससे वहीं पर एक आवेदन पत्र भरवा लिया गया और उसे परीक्षा की तिथि भी बता दी गई थी, ठीक है। और उससे कहा कि इस तारीख को परीक्षा है, आप इस तारीख को परीक्षा दे देना। आ रहा समझ में? अब इसके बाद में नियत समय पर साक्षात्कार हुआ और मेरा मित्र आज शिक्षक है और एक निश्चित तिथि पर उसका साक्षात्कार, उसका इंटरव्यू भी हुआ और वह व्यक्ति आज क्या है, टीचर है, शिक्षक है। इसके बाद में क्षेत्रीय निदेशक महोदय के इस निस्वार्थ भलाई, ईमानदारी और अच्छाई के कार्य के लिए वह आज भी कृतज्ञतापूर्ण उन्हें याद करता है। और आज जो हमारा मित्र है उस क्षेत्रीय निदेशक को बहुत धन्यवाद देता है और उसे कृतज्ञतापूर्वक, ठीक है, उन्हें याद भी करता है। तो कृतज्ञता का मतलब क्या हो जाता है बेटा? कृतज्ञता का मतलब होता है कि जो उपकार को मानता है या उपकार को मानने वाला। तो जो मित्र आया था वह क्षेत्रीय निदेशक के बहुत उपकार मानता है, ठीक है। तो अब देखिए, अब आप यहाँ पर जो क्षेत्रीय निदेशक थे ये कितने ईमानदार व्यक्ति हैं, है ना। तो आज भी हम देखते हैं कि सारे लोग बेईमान नहीं है, सारे लोग बेकार नहीं है। आज भी हमारे भारत में बहुत सारे लोग ईमानदार भी हैं और अच्छे भी हैं, जो अच्छे कार्य करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पर हम देखते हैं कि जो प्रश्न दो था उसका उत्तर यहाँ पर समाप्त हुआ। अब इसके बाद में आइए पर्दाफाश पर। पर्दाफाश का मतलब होता है उजागर, ठीक है। अब प्रश्न एक है कि दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? मतलब कि जब हम किसी के दोष को उजागर कर देते हैं तो ये कब बुरा रूप ले लेता है? तो इसका उत्तर क्या है? तो इसका उत्तर देखिए कि दोषों का पर्दाफाश करना निम्नलिखित परिस्थितियों में बुरा रूप ले सकता है, जिसमें पहला देखिए कि पर्दाफाश का उद्देश्य किसी भलाई के लिए या भलाई के कार्य से संबंधित न हो। आ रहा समझ में? जो दोष, दोषों का पर्दाफाश जब हम करते हैं तो वह बुरा रूप कब ले लेता है? जब पर्दाफाश का उद्देश्य किसी भलाई के कार्य से संबंधित न होता है। आ रहा समझ? तब यह बुरा रूप ले लेता है। दूसरा क्या है कि इसका उद्देश्य किसी व्यक्ति या संस्थान को बदनाम करना हो।
तो किसी उद्देश्य, मतलब ये होता है कि जब हम किसी के दोष का पर्दाफाश करते हैं, उसको उजागर करते हैं, तो बुरा रूप कब लेता है? तो पहला बताया हमने। दूसरा क्या है कि इसका उद्देश्य किसी व्यक्ति को या किसी संस्थान को बदनाम करना हो, तब यह बुरा रूप ले लेता है। दूसरा, तीसरा देखिए कि सत्यता को जानने समझे बिना ही पर्दाफाश करने की कोशिश की जा रही है। जो वास्तविकता है, सत्यता है, हम उसको समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं और हम पर्दाफाश करने में लगे हुए हैं, तब यह पर्दाफाश बुरा रूप ले लेता है। इसके बाद में पर्दाफाश करने वाले व्यक्ति का उद्देश्य पैसा कमाना या किसी व्यक्ति विशेष को बदनाम करना हो, तो जो व्यक्ति पर्दाफाश कर रहा है या तो उसका उद्देश्य क्या है, पैसा कमाना है, या फिर किसी व्यक्ति को बदनाम करना होता है, तो ऐसी परिस्थिति में पर्दाफाश बुरा रूप ले लेता है। अगला है कि जब अपनी निजी वैमनस्यता का बदला लेने का उद्देश्य छिपा हो, तो जब आप किसी का पर्दाफाश इसलिए कर रहे हैं कि आपको उसकी निजी वैमनस्यता, निजी बेईमानी आपके मन में है, तो ऐसी परिस्थिति में यह पर्दाफाश बुरा रूप ले लेता है। इसके बाद जब उसमें प्रसिद्धि पाने की आकांक्षा छिपी हो, तो जो व्यक्ति पर्दाफाश कर रहा है और वह प्रसिद्धि प्राप्त करना चाहता है, तो ऐसी परिस्थिति में यह पर्दाफाश बुरा रूप ले लेता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए अगला प्रश्न दो। तो प्रश्न दो है कि आजकल के बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं और इस प्रकार समाचारों और कार्यक्रमों की सार्थकता पर तर्क सहित विचार लिखिए। आ रहा समझ में? आज हम देख रहे हैं कि जो हमारा समाचार पत्र होता है या जो समाचार न्यूज़ चैनल होते हैं, तो ये न्यूज़ चैनल बहुत सारे दोषों को उजागर करते हैं, बहुत सारे दोष को बताते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के जो समाचार पत्र होते हैं या इस प्रकार के जो न्यूज़ चैनल होते हैं, तो इस प्रकार के जो कार्यक्रम होते हैं, इनकी सार्थकता पर एक अपने को विचार लिखना है। तो इस पर आप कैसे लिखेंगे विचार, ये देखिए आगे। तो इसमें देखिए कि आजकल बहुत से समाचार पत्र या चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं और इस प्रकार के कार्यक्रमों की सार्थकता तो है, किंतु इनके पीछे समाचार पत्र संपादक, रिपोर्टर या चैनल का उद्देश्य नेक हो। मतलब ये कि जो भी यहाँ पर समाचार चैनल होता है, समाचार पत्र होता है, जो दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं, तो इसमें जो भी संपादक हैं, ठीक है, या जो रिपोर्टर है और जो भी चैनल है, इनका उद्देश्य कैसा होना चाहिए? तो इनका उद्देश्य नेक होना चाहिए, इनका उद्देश्य बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद फिर इनका उद्देश्य समाचार पत्र या चैनल की लोकप्रियता बढ़ाना, किसी व्यक्ति या संस्था विशेष को बदनाम करना, ऐसी भावना उनके अंदर नहीं होनी चाहिए। मतलब जो न्यूज़ चैनल है, समाचार पत्र है, ठीक है, तो उसकी लोकप्रियता बढ़ाना का उद्देश्य ना हो। इसके बाद फिर किसी संस्था को या किसी व्यक्ति को बदनाम करने का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। इसके बाद में ब्लैकमेल कर आनन फानन में धन कमाने की भावना आदि नहीं होनी चाहिए। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है।
इसके बाद में यदि इसके पीछे छिपे उद्देश्य नेक हैं तो ये कार्यक्रम बिल्कुल सार्थक होते हैं। अगर इस पर्दाफाश के पीछे जो हमारे न्यूज़ चैनल होते हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, अगर ये बिल्कुल निस्वार्थ होकर अगर ये कार्य कर रहे हैं तो ये बिल्कुल कार्यक्रम सार्थक होते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद आगे देखिए कि निम्नलिखित के संभावित परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं और आपस में चर्चा कीजिए। जैसे ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाता है और परिणाम इसका क्या होगा, तो भ्रष्टाचार बढ़ेगा। ठीक है, अब प्रश्न यहाँ पर देखिए क्या इसमें बोला जा रहा है आपको, तो इसमें यह बोला जा रहा है कि निम्नलिखित संभावित क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं, आपस में हमको चर्चा करना है। अगर जैसे ईमानदारी को अगर मूर्खता समझा जाने लगे, ठीक है, तो ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जा रहा है तो इसका परिणाम क्या होगा, तो इसका परिणाम होगा भ्रष्टाचार बढ़ेगा। ठीक है, तो इस पर आधारित कुछ प्रश्न है जिनके उत्तर हमें देना है। तो देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है कि सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है, तो उत्तर क्या है, तो इसका उत्तर परिणाम यह होगा कि लोगों का सच्चाई से विश्वास उड़ जाएगा और जो झूठ और फरेब मतलब झूठे लोग होते हैं उनका कारोबार फलने फूलने लगेगा। आ रहा समझ में? तो अगर सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से में पड़ी है तो इसका परिणाम क्या होगा, तो इसका परिणाम होगा कि लोगों का सच्चाई से विश्वास उड़ जाएगा और जो झूठे लोग हैं, फरेबी लोग हैं, उनका कारोबार फलने फूलने लगेगा, ये लोग तरक्की करने लगेंगे। ठीक है, दूसरा प्रश्न है कि झूठ और फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं, तो इसका परिणाम क्या होगा। तो प्रश्न यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है आपसे, तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि अगर कोई व्यक्ति झूठा है, फरेबी व्यक्ति है, ठीक है, और इनका रोजगार इससे फल रहा फूल रहा है, तो फिर इसका परिणाम यह होगा कि लोगों की मानवीय मूल्यों से आस्था उड़ जाएगी। लोगों का जो मानवीय मूल्य उससे विश्वास बिल्कुल उठने लगेगा कि मानवता है ही नहीं। ठीक है, इसके बाद फिर प्रश्न तीसरा यह है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है और गुणी कम होता है, मतलब हर आदमी में कुछ ना कुछ दोष छुपा हुआ है और गुणवान वह कम है, तो फिर इसका परिणाम क्या होगा? अगर हर आदमी दोषी हो जाएगा और गुणों की कमी हो जाएगी व्यक्ति के अंदर, तो इसका परिणाम क्या होगा? तो इसका परिणाम होगा कि लोगों द्वारा एक दूसरे को शक की दृष्टि से देखा जाएगा तथा किसी पर भी विश्वास करना मुश्किल हो जाएगा। आ रहा समझ में? तो इसमें आपको ध्यान रखना है, अगर हर आदमी दोषी हो जाएगा, हर आदमी के अंदर गुण कम हो जाएंगे, तो इससे क्या होगा? तो इसका परिणाम होगा कि लोगों का एक दूसरे से बिल्कुल विश्वास उठ जाएगा और सब एक दूसरे को शक की दृष्टि से देखने लगेंगे और विश्वास करना फिर मुश्किल हो जाएगा। और अगर जहाँ विश्वास नहीं है तो वहाँ पर कोई भी कार्य अच्छा नहीं होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर ये प्रश्न तीन भी समाप्त हुआ। अब इसके बाद देखिए कुछ सार्थक शीर्षक।
अब सार्थक शीर्षक है कि लेखक ने लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए क्यों रखा होगा, क्या आप इससे भी बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं? ठीक है, तो उत्तर है इसका कि लेखक ने लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए इसलिए रखा होगा कि जिससे लोगों को यह न लगे कि लेखक अपने विचार पाठकों पर थोप रहा है। आ रहा समझ में? तो लेखक ने अपने जो विचार व्यक्ति को वो ऐसे थोपे नहीं हैं, उन्होंने वास्तविकता पर आधारित ये लेख लिखा है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद में इस शीर्षक से लेखक की जिज्ञासु भावना का पता चलता है। तो जिज्ञासु का मतलब होता है जो जानने की इच्छा रखता है। तो लेखक के यहाँ पर जिज्ञासु भावना का पता चलता है, जिससे हम यह समझ सकते हैं कि लेखक एक आशावादी व्यक्ति थे। ठीक है, इसके बाद संभवतः कुछ लोग इस वातावरण में निराश हो चुके हों और कुछ आशावादी हो कि निराश होने की आवश्यकता नहीं है। तो हो सकता है कि बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो निराश हो गए थे, लेकिन लेखक हमारे निराश नहीं हुए थे। आ रहा समझ में? तो हमारे जीवन में भी हमें एक वातावरण कैसा होना चाहिए, तो आशावादी वातावरण वातावरण बना के रखना है, न कि निराशावादी। तो कभी भी अपने जीवन में निराश नहीं होना चाहिए। यही हमारे लेखक इस लेख में अपनी बातें बता रहे हैं। इस रात की भी सुबह तो होगी ही, मतलब अगर कोई रात है तो दिन भी होगा। आ रहा समझ में? इसलिए कभी आपको निराश नहीं होना चाहिए। फिर अगला पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि स्वयं लेखक की आशावादिता का पता चलता है कि वह ऐसे वातावरण से भी निराश नहीं हुआ था। मतलब लेखक के साथ भी घटनाएं घटित हुई थी, लेकिन फिर भी हमारे लेखक निराश नहीं हुए थे। और इस लेख का अन्य शीर्षक इस रात की भी सुबह होगी हो सकता है। आ रहा समझ में? तो लेखक ने कहा था कि अगर आज बुरा वक्त है तो कल अच्छा वक्त भी होगा। व्यक्ति को हमेशा आशावादी रहना चाहिए। अगर आपके साथ कुछ घटनाएं घटित होती है तो तुरंत आपको नर्वस नहीं होना चाहिए। आ रहा समझ में? अपना कॉन्फिडेंस हमेशा बनाए रखना चाहिए, न कि कॉन्फिडेंस लूज करना चाहिए। ठीक है, तो उम्मीद हमेशा बनाए रखें। ये हमारे लेखक इस लेख के माध्यम से आपको बातें बताना चाहते हैं। ठीक है, अब इसके बाद प्रश्न दूसरा है कि यदि क्या निराश हुआ जाए के बाद कोई विराम चिन्ह लगाने के लिए आपके कहा जाता है तो आप दिए गए चिन्हों में से कौन सा चिन्ह लगाएंगे? ठीक है, और अपने चुनाव का कारण भी बताइए। तो यहाँ पर देखिए, इसमें ये कौन सा चिन्ह होता है, ये विवरण चिन्ह होता है, फिर कामा है, फिर इसके बाद में पूर्ण विराम है, फिर इसके बाद में ये फुल स्टॉप का चिन्ह आता है, फिर ये विस्मयादिबोधक चिन्ह है, प्रश्नवाचक चिन्ह है, ठीक है, फिर अर्धविराम चिन्ह है, फिर विवरण चिन्ह आ गया। ये इन चिन्हों में से आप कौन सा चिन्ह लगाएंगे, तो आपको याद रखना है। तो उत्तर है कि क्या निराश हुआ जाए के बाद कोई चिन्ह लगाने के लिए आप हमसे कहा जाता है तो हम प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएंगे। आ रहा समझ में? हम कौन सा चिन्ह लगाएंगे? हम प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएंगे। और इसका कारण यह है कि इस शीर्षक से लेखक की जिज्ञासा की भावना का हमें पता चलता है। ठीक है, तो लेखक कैसे व्यक्ति थे? लेखक एक जिज्ञासु प्राणी थे, वे जिज्ञासा रखते थे, जानने की इच्छा हमेशा रखते थे। ठीक है, ऐसा लगता है कि लेखक प्रश्नवाचक शैली में पूछकर पाठकों से जवाब की अपेक्षा करता है, भले ही पाठक अपना जवाब या तो हाँ में देगा या फिर ना में देगा। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रश्न में आपको कौन सा चिन्ह लगाना है बेटा? तो इसमें आपको लगाना है प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, तो इस प्रकार से ये दूसरा प्रश्न भी समाप्त हो जाता है। प्रश्न तीसरा है कि आदर्शों की बातें करना हो तो बहुत आसान है, पर उन पर चलना बहुत कठिन है। क्या आप इस बात से सहमत हैं? तर्क सहित अपना उत्तर दीजिए। ठीक है, आदर्शों की तो हम बात बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं, लेकिन इस पर चलना बहुत कठिन होता है। तो क्या आप इस बात से सहमत हैं? अगर सहमत हैं तो तर्क सहित अपना उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए आगे इसमें कि मैं इस बात को पूर्णतः या पूर्णतया सहमत हूँ कि आदर्शों की बातें करना तो बहुत आसान है, पर उन पर चलना बहुत कठिन है। इस तर्क या इसका तर्क यह है कि हम सभी आदर्शों की बातें करते हैं, पर उनके पालन में हमारे सामने नाना प्रकार की संभावनाएं तथा हमारी स्वार्थपूर्ण मनोवृत्ति आ जाती है। तो लेखक यहाँ पर यह कह रहे हैं कि हम आदर्शों की बात तो बहुत करते हैं, लेकिन हम इसका पालन नहीं कर पाते, क्योंकि इनका पालन करने में हमारे समक्ष बहुत सारी स्वार्थपूर्ण मनोवृत्ति भी आ जाती है और कई नाना प्रकार की संभावनाएं भी विद्यमान हो जाती है। तो इसलिए व्यक्ति आदर्शों का पालन नहीं कर पाता है। इसके बाद एक उदाहरण, हम दहेज के विरोध में आदर्श की बातें उस समय करने लगते हैं जब हमें अपनी लड़की की शादी करनी होती है। ठीक है, एक तरफ तो हम ये भी कह देते हैं कि भाई ठीक है, दहेज प्रथा बिल्कुल बेकार है। तो ये बातें व्यक्ति कब बोलता है? जब कोई भी पिता अपनी लड़की की शादी करता है तब कहता है कि दहेज प्रथा गलत है। लेकिन इस आदर्श का हम पालन तब तक नहीं कर पाते जब हमें अपने बेटे की शादी करनी होती है, और हम इस आदर्श का पालन उस समय नहीं करते जब हमें हमारे लड़के की शादी करना हो, क्योंकि जब लड़के की शादी की बात आती है तब तो हम कहते हैं कि दहेज मिलना चाहिए, और जब लड़की की शादी करते हैं तो बोलते हैं कि नहीं, दहेज प्रथा गलत है। आ रहा समझ में? इसके बाद फिर हमारी स्वार्थपूर्ण मनोवृत्ति हमारे सामने आ खड़ी होती है। तो ऐसे परिस्थितियों में क्या होता है कि हमारी जो स्वार्थपूर्ण नीति होती है, हमारी जो स्वार्थपूर्ण मनोवृत्ति होती है, वो हमारे समक्ष बिल्कुल आ जाती है। मतलब जो हमारी असलियत है बिल्कुल सामने आ जाती है। ठीक है, इसके बाद फिर और हम अपने ही आदर्श का पालन करने में अक्षम हो जाते हैं, और हम जिस आदर्श की बात कर रहे थे वही आदर्श का पालन करने में हम खुद फेल हो जाते हैं, अक्षम हो जाते हैं, असफल हो जाते हैं।
ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर ये तीसरा प्रश्न भी समाप्त हो जाता है और यहाँ पर इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर भी समाप्त हो जाते हैं। तो आज का हमारा ये सेशन यहीं पर समाप्त होता है। तो आई होप आप लोग बहुत अच्छे से इसको समझ गए होंगे। तो परीक्षा में अच्छा लिखिए और अच्छे अंक प्राप्त करते रहिए और हम आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे और सुंदर लेक्चर्स के वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। देखते रहिए हमारे Kalyani Juniors के सभी लेक्चर्स जो आपकी सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। Thanks for watching.